अलो बच्चो क्या हाल चाल एक बार फिर से आपका स्सेस पारेंड में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों कई बार आपने सुना होगा कि लोग जो हैं प्रोब कर देते हैं 2 प्लस 2 बराबर 5 आज हम देखें कि क्या है इसकी सच्चाई क्या है इसकी रियल्टी क्या 2 प्लस 2 बराबर 5 हो सकता है या नहीं हो सकता है तो हम आप जानेंगे कि लोग प्रोब कैसे कर देते हैं कि 2 प्लस 2 बराबर 5 तो मैं सबको सबसे पहले में बता दे रहा हूं कि 2 प्लस 2 बराबर 4 होता है ना की 5 लेकिन लोग प्रूब कर देते हैं और वो गलत प्रूब करते हैं वो नीचे रूल भी लिख देते हैं कि बहुत से मैंने YouTube चैनल पे देखा कि उन्होंने इस बात को प्रूब किया है कि 2 प्ल तो आप उससे physics भी solve कर सकते हैं chemistry भी solve कर सकते हैं तो mathematics ऐसा base है जो जिसका कभी भी हमारा base है या जो भी concept हम mathematics में सीख रहे हैं इसके rules पहली बात कभी भी गलत नहीं हो सकते हैं अगर मैंने कोई भी चीज सीखी है ठीक है mathematics में तो हर जगा उसके rules फालो होंगी या हम कोई फार तो भी कुछ नादाल लोग ऐसे हैं जो दो प्लैस दो बद्बराबर 5 प्रोप कर देते हैं और प्रोप कैसे करते हों क्या गतीया करते हैं यह मैं आपको बताने वाला हूं यहां पर देखिए यह लिख़िए जिए निचेरह तर्षी ile तो इधा लिख देते हैं 25 माइनस 25 इनकी बात यहां तक सही है कि 0 बरावर 0 लिखा जा सकता है और इस 0 को 20 मानस 20 भी लिखा जाता है क्योंकि 20 मानस 20 जीरो ही होगा 25 मानस 25 जीरो ही होगा बट यहां पर यह इसको लिख देते हैं 4 गुड़े 5 चलिए भी सही एक ब्रेकेट में इसकी वैलो 20 होगी यहां मानस लगा यहां मानस लगा देते हैं यहां 4 गुड़े 5 इसकी वैलो 20 होती है चलिए ठीक है यह भी बास सही यहां पर लिखा है 5 गुड़े 5 पचीश चलिए भी बास सही है यहां लिख देते हैं 5 गुड़े 5 यहां तक तो इनकी बात पूरी पूरी सही है जो लोग करते हैं चरी नेक्स श्टेप में यह क्या करते हैं चार कामल ले लेते हैं चार कामल लेने के बाद यहां बसता है पांच और यहां भी बज़ता है माइनस का पांच क्योंकि चार तो बाहर निकल गया है कामल में फिर यहां तक तो इन्हों ने जो बास लिखी है वो एकदम सही है बट नेक्स श्टेप में क्या करते हैं इन्हों यह 5-5 और यह 5-5 कार देते हैं बट दोस्तों यह कभी कटेगा नहीं क्यों क्योंकि मैं आपको बता दे रहा हूं कि जब भी कोई ऐसा टर्म लिखा हो जिसकी वैलो जीरो आ रहे हो जैसे 5-5 इसकी वैलो जीरो 5-5 जीरो यानि कि अक्च्वन में आपको मैं बता दू कि यहांपर क्या किया जा रहा है बट मैं आपको बता दूँ अगर कभी भी 0 को 0 से डिवाइट किया जाएगा तो इसकी वैलू 1 नहीं बलकि होते ही not defined, क्या होती ही not defined, अभी हम इसके बारे में चर्चा करेंगे कि 0 को 0 से डिवाइट करने पर 1 नहीं not defined के होता, जैसे आपको बता है अगर हम यहाँ 5 लिख दे तो 5 को अगर 5 से डिवाइट किया जाएगा तब तो वन आएगा, यानि कि 0 अपन 0 को छोड़के दुनिया के कोई भी ऐसी संख्या अगर ले ली जाए, जिसको उसी संख्या से भाग दिया जाए तो उसकी वैलू 1 आएगी, जैसे हम यहाँ पर लिख दे 6 और बटे में पांच यानि कोई भी वैलू होती, इस वैलू को छोड़के, मतलब 0 अपन 0 छोड़के तब तो यहाँ पर बास ही होती, तो यह लोग यहाँ पर यह कार देते हैं, और घर दिखाते हैं कि 4 बच गया यह 5, तो आपको बता है दोस्त, जब यहाँ पर यह मैथमेटिक्स, इन् दिखना है मार्फमेटिक्स का कि 0 को 0 से कभी भाग देने पर 1 नहीं आता है, यहाँ पर यह गलत कर रहे हैं, यहाँ पर कोश्चन गलत कर रहे हैं, तो इनका यहाँ पर एंसर भी गलत आ रहा है, और यह बता देते हैं, 4 बड़ाबर 5, यह इनकी नादानी है, कि बैक उपी ह हैं इन्होंने कम पढ़ा क्या करा इन्होंने बच्चों को जो Again गुम्रा करके रखके रृणप जिज़ें सिखाथे कभी कभी बच्चे हम भी आउफ लाइन कोचिन पढ़ाते हैं तो कभीकभी वह पोचते हैं कि सदिट दो फ्लस प्रूब करके दिखाईए अगर कोई ऐसा बंदा आपके पास आता है माली जी और वो प्रूब कर देता है कि 4 बराबर 5 तो हम कहते हैं चलिए चार बराबर 5 है और आप ने प्रूब करके दिखाया तो आपको कुछ नहीं करना है आपको इस चार के आगे 2-0 लगा देना है और मैं 400 रुपया दे रहा हूँ आपके लिए तो बराबर है ना वह बार यहां पर देखते हैं कि 0 बटे 0 and not defined क्यों होता है और इसको यहां पर यह क्यों नहीं कर सकते है चलिए अब देखते हैं कि 0 को अगर 0 से डिवाइट किया जाए तो 1 ना के not defined क्यों लिखा जाता है जैसे मैं आपको बता दूँ कि आपको अगर किसी भी संख्या जैसे माल लीजी यहां पर 5 लिखा यहां भी 5 लिख दे तो इसकी value बनाएगी अगर यहां पर 6 लिख दे और बटे 6 लिख दे तो value बनाएगी आपको बता है कि 0 5 0 को छोड़ कर कोई भी ऐसा नंबर है जिसको उसी न आपको बता है कि यहां पर अगर 0 को 0 से भाग लगाए जाते है पर 0 लिख और हम यहां पर 1 को टीप्लाइगे 0 को यहां बट्लाइगा तो 2 को 2 आजाएगा 0 आजाएगा फिर अगर हम यहां 3 लिख दें तो 3 को 0 से multiply करेंगे फिर भी 0 आजाएगा इसी क्रम में हम ऐसे चलते जाएगे 4, 5, 6, 7, 8, 9 ऐसे हम चलते जाएगे कोई भी हम संख्या लेंगे तो यहां पर 0 आएगा और value पूरी तरीके से divide हो जाएगी तो आपको हम एक बात बता दें कि यहां पर value तो हमारे पास इतनी देर सारी है इतनी देर सारी है बट हम इस बात को defined ही नहीं कर पा रहे हैं कि कौन सी ऐसे value है जो exact इस 0 को divide कर देंगे समझ पा रहे हैं कि मतलब हर एक value को fix नहीं कर पा रहे हैं कि यही value होगी जैसे बे Bridges पता है इस 5 नहीं इस पांज को 5 से सकते कुला हमेद सब्सकुली जी कहते हैं नहीं नहीं खुरहें यानि हम इसके answer को defined ही नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए यहाँ पर क्या होता है, 0 upon 0 क्या लिका जा सकता है, not defined, मतलब value क्या है, आप रवासित है, हम लोग defined ही नहीं कर पा रहे हैं, इस वज़ा से जो अभी हमने सीखा, कि 2 plus 2 बराबर 5 नहीं होता है, तो लोग और भी तरीके से इ value 1 लिकर के आ रहे हैं, तो इसलिए उनका answer गलत आ रहा, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वाला concept और जो यह मित आप बना के रखे थे, कि आपने कहीं से सीखा था और आप बहुत खुस हो गए थे, और कहीं जाके आप जादू दिखा रहे थे, थमनिल में बने लिखा है कि मैट का जादो 2 प्लस 2 बराबर 4 होता है बटा आप पांच परोग करके दिखा रहे हैं, तो यह कोई आपकी दिमारी नहीं, यह आपकी मुर्खता है, आप कहीं नादान टीचर से सीख के आये थे, कि यह बात कि 2 प्लस 2 बराबर 4 नहों के 5, तो मैं आपको वीडियो अच्छी लगी है तो ज्यादा से ज्यादा से शेयर करिए और अपनी नादानी को खतम करके अपनी समझदारी को मैथमेटिक्स के प्रति बढ़ाईए लास्ट तक वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत ध्यन्यवाद फिर से मिलते हैं किसी इंटरस्टिंग टोपिक के साथ